दोस्तों, क्या आप रिजेक्शन फेस करते हैं अगर आप sales में हैं? क्या आपको अक्सर ये सुनने को मिलता है कि आपका प्रपोजल तो अच्छा है, प्रोडक्ट तो अच्छा है, लेकिन हम किसी और को ये ऑर्डर दे रहे हैं? इस तरह की बहुत सारी सिचुएशन sales प्रोफेशन में आती हैं। कभी ना, कभी हाँ, कभी रिजेक्शन तो कभी एक्सेप्टेंस। लेकिन आज का टॉपिक है कि कस्टमर की ना को हाँ में कैसे बदलें और ऑब्जेक्शंस को कैसे हैंडल करें। दोस्तों, काफ़ी रिसर्च हुई है कि चार बार ना कहने के बाद हाँ कहता है, और बहुत से लोग दो बार के बाद छोड़ देते हैं। अस्सी परसेंट लोग चार तक तो पहुंचते ही नहीं है। तो आप समझ लीजिए कि आपका कंपटीशन है ही नहीं, क्योंकि बीस परसेंट लोग चार के बाद फॉलोअप करते हैं। और कस्टमर की ना हमेशा ना नहीं होती। आप थोड़ा सा प्रोब कीजिए, पूछिए क्या वजह है। कई बार प्राइस इश्यू होता है, कई बार अभी बजट नहीं है, कई बार दो महीने बाद वो करना है, जो भी उनके चैलेंजेस हों, थोड़ा थोड़ा बात को आगे बढ़ाइए, पूछिए पूछिए कि करना क्या, क्या वजह है, आप क्यों ना कह रहे हैं। कई बार बिजी होते हैं, फोन नहीं उठाते, आप दो बार फॉलोअप करके छोड़ देते हैं। तो याद रखिए कि कम से कम पांच बार के बाद कस्टमर तो वैसे ही हाँ कहेगा, और अगर ना कह दिए तो क्या उसकी ना का मतलब ना है या कोई और वजह है, या अभी उसके पास बजट नहीं है, या उतने पैसे नहीं है, या अभी टाइम नहीं है, बिजी बहुत है, या कुछ टाइम बाद डिसीजन लेना है। तो जब तक ये सारे फैक्ट्स आप जान न लें तब तक कस्टमर की ना को ना की तरह नहीं लेना है, हाँ में बदलने की आपको पूरी कोशिश करते रहना। दोस्तों, अगर बहुत ज़्यादा आपको ना सुननी पड़े, आपकी कन्वर्जन is very low, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कहीं ना कहीं आपकी SalesStrategy में कमी है, आपकी पिच में कमी है, आपकी क्लोजिंग में कमी है, वो आपको सीखनी पड़ेगी। अगर आपकी क्लोजिंग परसेंटेज अस्सी परसेंट से ऊपर नहीं है वन टू वन इंटरेक्शन, अगर आप वन टू वन मिलते हैं कस्टमर को और अस्सी परसेंट से ऊपर आपकी क्लोजिंग नहीं है, तो आपको क्लोजिंग सीखनी। मेरी एक बहुत सुंदर किताब है closing your sales using N L P, उसको जरूर पढ़ें। अभी और भी बहुत मैं किताबें sales के ऊपर लिखूंगा, जितनी जितनी उसके ऊपर आप महारत हासिल कर सकें जरूर करिए, क्योंकि अगर SalesConversion नहीं हो रही है, हो सकता है प्रॉब्लम आप में हो। आपको अपनी sales पिच इंप्रूव करनी है, अपनी प्राइसिंग स्ट्रेटजी इंप्रूव करनी है, अपनी फॉलोअप स्ट्रेटजी इंप्रूव करनी है, और भी बहुत हो सकता है आपका ड्रेसअप बढ़िया नहीं हो, कस्टमर आपको देख के पसंद नहीं करते हो, उस पर भी ध्यान दीजिए। इमेज कंसल्टेंट कहते हैं कि पहले सेवन सेकंड में सेवन सेकंड में सबकॉन्शियसली कस्टमर डिसाइड आपसे काम करना है कि नहीं करना है। So it's very important to invest. मैं इन्वेस्ट वर्ड कह रहा हूँ, स्पेंड नहीं कह रहा हूँ। इन्वेस्टमेंट है ये कि इमेज कंसल्टेंट हायर करें कोई, ताकि आप किस तरीके से अच्छे कलर, आप देख रहे हैं इस टाइम मेरा ब्लू जैकेट है, ब्लू टाई है, ब्लू शर्ट है, ब्लू ट्राउजर है, तो किस हिसाब से आप you know dress और एड्रेस का एक कमाल होता है, तो ड्रेस पे तो ज़रूर ध्यान दें। फिर आपकी बॉडी लैंग्वेज है, आपका बोलना कितना बढ़िया है, आपकी स्माइल कैसी है, आपका विजिटिंग कार्ड कैसा है, आपकी वेबसाइट कैसी है, फिर आपकी पिच कैसी है, आपकी प्रोडक्ट कैसी है, आपके पास टेस्टिमोनियल कितने हैं। बहुत सारे फैक्टर्स मिला के क्लोजिंग होती है दोस्तों। It doesn't depend on one factor, तो work on all the factors. कहीं रीज़न आप तो नहीं है नो के, अगर आप अपने को बदलेंगे तो ये ना को हाँ में आसानी हो जाएगी बदलना। एक कॉमन ऑब्जेक्शन, वैसे तो कई सारे ऑब्जेक्शन होते हैं कि कोई जल्दी नहीं है, आराम से कर लेंगे, पैसे नहीं है, कोई डिज़ायर उतनी स्ट्रांग नहीं है या ट्रस्ट नहीं है आपकी कंपनी के ऊपर। लेकिन एक कॉमन ऑब्जेक्शन जो हम सबको SalesProfessionals को फेस करना पड़ता है कि अभी पैसे नहीं है, बजट नहीं है। तो दोस्तों उसके कई कई सारे रास्ते आते हैं। जैसे मेरे को कोचिंग में लोग कहते हैं अभी पैसे नहीं है तो मैं इंस्टॉलमेंट बांध देता हूँ, उनको ऐसे क्रेडिट कार्ड के लिंक देता हूँ जिसमें आसानी से वो छोटी सी किस्तें बांध सकते हैं। कई बार मैं तो वैसे भी मदद कर देता हूँ कि आप आराम से दे देना, क्योंकि मेरी सर्विसेज है, प्रोडक्ट कॉस्ट कुछ नहीं है। मैं जूम पे ट्रेनिंग्स करता हूँ, अगर सामने सौ लोग बैठे हो, हज़ार लोग बैठे हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो कुछ लोगों के पास जिनके पास पैसे नहीं होते, जस्ट फॉर गुडविल सेक, और आज तक किसी ने पैसे मारे नहीं, सबने दिए ही हैं, तो मैं मैं ऐसा भी ऑफर करता हूँ। तो आपको क्या सूट करता है? इंस्टॉलमेंट सूट करता है, कोई और तरीका सूट करता है, पोस्ट डेटेड चेक सूट करते हैं पैसे के बजट को लेके, ट्रस्ट नहीं है आपके पास, टेस्टिमोनियल होने चाहिए बहुत सारे। मेरे पास कोई अपनी कोचिंग को लेके सौ से ज़्यादा टेस्टिमोनियल है, एक सौ सत्तावन टेस्टिमोनियल तो मेरे लिंक्डइन पे हैं। तो that solve the trust problem. Objections are really not a no signal, that is a signal. Buyer आपको टेस्ट कर रहा है, आपकी एक्सपर्टीज को टेस्ट कर रहा है, उसके कुछ डाउट्स है वो क्लियर करने, उसकी कुछ सिचुएशन है आपको समझ के सॉल्यूशन देना है। मेरी किताब में closing your sales through N L P में एक रेपो बिल्डिंग के ऊपर पूरा पूरा चैप्टर है कि आप जब पहली मुलाकात कस्टमर से करें तो रेपो बिल्डिंग कैसे करें। रेपो बिल्डिंग होता है कि कई सारे फ्रेजेस, जैसे आ, मेरा अगर तकिया कलाम है कि this is fantastic product, तो आपको वो फैंटास्टिक वर्ड यूज़ करना है। ऐसी कुछ बहुत सारी मैंने हैक्स दिए हैं, बहुत सारी ऐसी strategies दी हैं जिसके ज़रिए आप कस्टमर से एकदम रेपो बिल्टअप कर सकते हैं। अगर आप उसके ऑफिस जा रहे हैं, उसकी जेन्युइनली आपको टाई अच्छी लगी है तो थोड़ी टाई की कॉम्प्लीमेंट दे दें। उसके ऑफिस में अगर उसके बच्चों की फ़ोटो है, अच्छी सी फ़ोटो लोग लगाते हैं, उसके बारे में थोड़ा सा पूछते हैं। तो ये रेपो बिल्डिंग बहुत ज़रूरी है शुरू में जब आप बैठे, getting comfortable, breaking the ice with the customer. सीधा बिजनेस की बात पे ना होता रहे कि सर वो प्रपोजल भेजा था उसका बताइए क्या होगा। तो थोड़ी सी रेपो बिल्डिंग, थोड़ी सी लाइकेबिलिटी एक दूसरे के लिए करें और थोड़े से अच्छी फीलिंग लाएं। एक एक मैजिक क्वेश्चन आज आपको बताता हूँ, गोल्डन टिप मैं आपको दे रहा हूँ। सर आप इतने सक्सेसफुल कैसे हैं? जिस सक्सेसफुल कस्टमर से आपने ये सवाल पूछ लिया, उसके बाद आप आराम से अपनी चाय पीजिए और वो थकेंगे नहीं बताने में, अपनी तारीफ में, अपने स्ट्रगल में कि मैं किस किस स्ट्रगल से गुजरा। और निन्यानवे परसेंट चांस है कि जब बारी आएगी ऑर्डर क्लोज करने की, you will go back with order and advance. कुछ दोस्तों ऐसी ऑफर, कॉल टू एक्शन, जिसमें अगर कस्टमर अभी एक्शन लेता है तो कुछ ना कुछ एक ऐसा बढ़िया डिस्काउंट, कुछ ना कुछ ऐसी ऑफर, कुछ ना कुछ ऐसी एडिशनल सर्विस अगर आप आज कंफर्म करते हैं या ऑर्डर अभी कंफर्म करते हैं तो मैं थोड़ा सा ये आपको एक्स्ट्रा दे सकता हूँ डिस्काउंट, या ये एक और सर्विस मैं आपके लिए कर सकता हूँ। ये ये ज़रूर कुछ ना कुछ चीज़ें अपना होमवर्क करके जाएं, तैयारी करके जाएं। And last but not the least, अगर फिर भी नो हो गई है तो दिल से न लगाएं, don't take it personally, अपनी एवरेज पे काम करें। अगर महीने में आपने तीस मीटिंग की, तीस में अगर आपकी बीस हाँ हो रही हैं तो दस को इग्नोर कर दें, उनके कोई और प्रॉब्लम हो सकते हैं, वो या तो आपके आइडियल कस्टमर नहीं थे या उनके पास बिल्कुल पैसे नहीं है या उनकी ज़रूरत नहीं थी, और उसको बिल्कुल दिल से लगा के don't think you are a failure, this is a job in progress. आपको रोज़ सीखते रहना है, रोज़ इवॉल्व होना है, रोज़ अपनी स्किल्स को बढ़ाना है और क्लोजिंग परसेंटेज को बढ़ाते जाना है। जब तक आप नाइनटीन नाइन्टी फाइव पे नहीं पहुंच जाते तब तक दोस्तों रुकना नहीं है और कस्टमर की ना को हाँ में बदलने में महारत हासिल करनी है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट दीजिए, अपना फीडबैक दीजिए, आपको और किस तरह के सब टॉपिक्स के ऊपर मुझे वीडियो बनाने हैं। आपके आपके सुझाव बहुत अच्छे रहेंगे, बहुत लोगों के काम आएंगे और मुझे भी बहुत कुछ रिसर्च करने का मौका मिलेगा। टॉपिक्स की मेरे पास कमी नहीं है, आपने बताना है कि आपको कौन सा टॉपिक पसंद है। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने एसोसिएट्स के साथ, जो लोग इस वीडियो से आप समझते हैं कि फ़ायदा उठा सकते हैं। अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और एक बेल आइकॉन वहाँ पे बना हुआ ज़रूर दबाएं ताकि आपको फ्यूचर में हर वीडियो के ऐसे बड़े हाई वैल्यू वीडियो हम शूट करते हैं तो आपको नोटिफिकेशन साथ के साथ आ जाए जैसे ही कोई नया वीडियो पोस्ट हो। Thank you.